नमस्कार, live cities में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ प्रीति झा। इस वक्त की बड़ी खबर, शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak ने एक और आदेश दे दिया है और बड़ा एक्शन लिया गया है। दरअसल आपको बता दें तो सरकारी स्कूलों में धूप में बैठकर बात करने वाले जो शिक्षक थे उनके ऊपर कार्रवाई हो गई। प्रिंसिपल के साथ साथ जो शिक्षक थे उनका भी वेतन बंद हो गया है। दरअसल धूप में बैठकर तमाम शिक्षक जो हैं वो बात कर रहे थे और तभी एक शिक्षक के साथ साथ जो प्रिंसिपल थे उनका वेतन रोक दिया गया है और डीईओ ने इसके बारे में आदेश भी जारी कर दिया है। दरअसल जहां एक तरफ KK Pathak लगातार एक के बाद एक फरमान जारी करते रहते हैं, तो वहीं बड़ा एक्शन लिया गया है। धूप में बैठकर बात करने पर यह कार्रवाई हुई है और वहीं शिक्षकों के खिलाफ एक्शन हुआ है। प्रिंसिपल और जो शिक्षक हैं उनका वेतन बंद कर दिया गया है। बता दें कि पंडौल तितराहा स्कूल का ये मामला है और इसको लेकर यह भी बताया जा रहा है कि निरीक्षण के दौरान सभी पकड़े गए और ये सभी जो है वो धूप में बैठकर बातचीत कर रहे थे और तभी जब निरीक्षण करने के लिए यहाँ पर डीईओ पहुंचे, निरीक्षण के दौरान डीईओ ने ये आदेश जो है वो पारित कर दिया और शिक्षकों के साथ-साथ जो प्रिंसिपल थे उनके खिलाफ ये एक्शन हो गया। डीईओ मधुबनी ने ये आदेश दिया है और इसी के साथ यह भी बता दें तो जहां एक तरफ KK Pathak के तरफ से एक के बाद एक कार्रवाई की जा रही है, आदेश दिए जा रहे हैं, तो वहीं ये बड़ी बात है कि ऐसे अभी आपको मालूम है कि जाड़े का समय है और ऐसे में कई लोग जो है वो धूप में बैठते हैं और जो शिक्षक स्कूल में पढ़ाने के लिए पहुंचते हैं वो धूप में बैठे हुए थे और जब वो पकड़े गए तो उनकी वेतन जो है वो रोक दी गई और इसको लेकर ये बड़ा आदेश जारी किया गया है और डीईओ ने इसको लेकर आदेश दिया। आपको यह भी मालूम है कि लगातार शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के द्वारा लगातार स्कूलों का निरीक्षण किया जा रहा है और कुछ भी गड़बड़ियां पाई जा रही है तो एक्शन भी हो रहा है। और वहीं एक बार फिर से जब निरीक्षण के समय ये पाया गया कि कई ऐसे शिक्षक हैं जो धूप में बैठे हुए हैं, धूप में बैठकर बातचीत कर रहे हैं, तो उनके खिलाफ एक्शन लिया गया। मामला जो है वो मधुबनी के पंडौल से जुड़ा हुआ है और वहीं के जो सरकारी स्कूल हैं वहां के शिक्षकों के साथ साथ जो प्रिंसिपल हैं उनके वेतन को रोका गया है। तो बड़ा एक्शन लिया गया है KK Pathak की तरफ से, शिक्षा विभाग की तरफ से, जहां लगातार KK Pathak ने यह भी कहा था कि रोजाना जो है वो डीईओ स्कूलों का निरीक्षण करेंगे, एक लिस्ट बना ले कि किस दिन कौन से स्कूल में जाना है और वेतन रोकने को लेकर डीईओ ने आदेश भी पारित कर दिया है। तो देखिए KK Pathak भी नहीं रुक रहे हैं, एक के बाद एक आदेश दे रहे हैं, तो वहीं कार्रवाई करने में भी वो पीछे नहीं हट रहे हैं। और इसी बीच ये शिक्षकों के खिलाफ ये बड़ा एक्शन लिया गया है कि अगर धूप में बैठे पकड़े गए हैं उनके खिलाफ कार्रवाई हुई है, वेतन रुक गया है। अब देखने वाली बात यह भी होगी कि इस एक्शन के बाद आगे क्या कुछ होता है। शिक्षकों के बीच जरूर खौफ जो है वो देखने को मिलेगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।